आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, हमारा प्रश्न है, अनुवांशिकतः रूपांतरित जीव क्या है? अनुवांशिकतः संशोधित फसलों का विवरण दीजिए। तो पहले हम देखते हैं कि अनुवांशिकतः यहाँ लिखेंगे, अनुवांशिकतः क्या बतानी है? रूपांतरित जीव। अनुवांशिकतः रूपांतरित जीव हमें बताना है, अनुवांशिकतः रूपांतरित जीव। तो दोस्तों, ऐसे जीव जिनका अनुवांशिक पदार्थ, जिनका अनुवांशिक पदार्थ क्या कर दिया गया है? बदल दिया गया है। क्या कर दिया गया है दोस्तों? बदल दिया गया है, बदल दिया गया है। ऐसे जीवों को अनुवांशिक रूपांतरित जीव या फिर जीएम ऑर्गेनिज्म, जीएम ऑर्गेनिज्म यानी कि जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म, अनुवांशिकतः रूपांतरित जीव इन्हें कहा जाता है। अब यदि हम देखेंगे कि कौन से जीव जो हैं अनुवांशिकतः रूपांतरित होते हैं, तो कुछ खरगोश जो हैं, इन खरगोशों में क्या किया गया है? अनुवांशिकतः एक जेली मछली का जीन परिवर्तित कराया गया है। क्या किया गया है? जेली मछली का जीन इनमें परिवर्तित करा गया है, कराया गया है, जिससे ये भी क्या करता है? जेली मछली के समान चमकने लगता है। ऐसी, ऐसे खरगोश को क्या कहेंगे? जीएमओ ऑर्गेनिज्म कहेंगे। अब हमें प्रश्न में क्या पूछा है? अनुवांशिकतः संशोधित फसलें, यानी कि अनुवांशिकतः रूपांतरित फसलें जिन्हें जीएम फसल, जेनेटिकली मॉडिफाइड फसल भी कहा जाता है। इनके अंदर क्या किया जाता है कि किसी फसल के अंदर जीन में परिवर्तन करके, जीन में परिवर्तन करके उसे क्या किया जाता है? संशोधित किया जाता है, यानी बदल दिया जाता है। ठीक है। और किस प्रकार की फसल हम उदाहरण लेते हैं? बीटी कपास। बीटी कपास, बीटी कपास में क्या करते हैं? बेसिलस थुरिंजिएंसिस, यहाँ पर इसका नाम है, यहाँ बीटी कपास लिख लेते हैं पहले। बीटी कपास इसे क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें बीटी कपास, बीटी यानी कि बेसिलस थुरिंजिएंसिस नामक जीवाणु का जीन परिवर्तित, जीन प्रवेशित कराया जाता है, जिसके कारण ये कपास कैसा हो जाता है? कीट प्रतिरोधी हो जाता है। कपास कैसा हो जाता है? कीट प्रतिरोधी हमारा हो जाता है। इसे क्या कहते हैं? जेनेटिकली मॉडिफाइड फसल। आशा करते हैं आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया होगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।